Brought to you by itel.
Lucknow के गोमती नगर में बनी लाल रंग की 18 मंजिल बिल्डिंग JPNIC, पूरा नाम Jai Prakash Narayan international centre. Building के एंट्री गेट पर खड़ी टिन शेड की ये दीवार, ये वही बिल्डिंग है जिसमें akhilesh yadav को कथित तौर पर एंट्री से रोका जा रहा है। वही बिल्डिंग जिसका उद्घाटन खुद akhilesh yadav ने ही साल 2016 में किया था, तब वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। अब सवाल ये है कि JPNIC में अखिलेश की एंट्री को लेकर इतना विवाद क्यों हो रहा है? ये बिल्डिंग आखिर बनवाई किसने थी, बिल्डिंग के अंदर क्या-क्या है, इसको लेकर क्या विवाद है? तो इस बिल्डिंग की यानी JPNIC की पूरी कहानी आपको बताते हैं। साल था 2003, उत्तर प्रदेश में मुलायम सिंह यादव की सरकार थी। जॉर्ज फर्नांडिस उस वक्त देश के रक्षा मंत्री हुआ करते थे। जॉर्ज फर्नांडिस ने सबसे पहले मुलायम सिंह से भारत रत्न जयप्रकाश नारायण की याद में JPNIC बनाने की बात कही थी। मुलायम को यह आइडिया समझ आया और उन्होंने इस प्रोजेक्ट पर काम करना शुरू कर दिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक प्रोजेक्ट के लिए 150 करोड़ से 175 करोड़ रुपए का करीब एस्टिमेट बनाया गया। प्रोजेक्ट पर काम भी शुरू हो गया। इसके बाद उत्तर प्रदेश में साल 2007 में मायावती की सरकार आई, लेकिन कछुए से भी धीमी रफ्तार से चलने वाला इस बिल्डिंग का काम पूरा नहीं हो पाया। फिर आया साल 2012, उत्तर प्रदेश में फिर से समाजवादी पार्टी की सरकार बनी, मुख्यमंत्री बने akhilesh yadav. फिर इस प्रोजेक्ट का जिक्र हुआ, इस पर काम पूरा करने का जिम्मा एलडीए यानी लखनऊ विकास प्राधिकरण को सौंपा गया। इसके साथ ही प्रोजेक्ट में मॉडर्न इक्विपमेंट लगवाने के नाम पर बजट बढ़कर 865 करोड़ हो गया। साल 2017 तक सेंटर का निर्माण कार्य तेजी से चला। इसे akhilesh yadav का ड्रीम प्रोजेक्ट बताया गया। 18.64 एकड़ में फैले इस सेंटर में 200 कमरों वाला 7 स्टार गेस्ट हाउस है। इसके अलावा 1000 लोगों की कैपेसिटी वाला कॉन्फ्रेंस हॉल, एक ओलंपिक साइज स्विमिंग पूल, एक kids pool, tennis lawn, gym, spa, योग सेंटर, रेस्टोरेंट, लाइब्रेरी और छत पर एक हेलीपैड भी है। साल 2017 में फिर चुनाव हुए। इस बार सत्ता में आई योगी सरकार। चुनाव से पहले ही akhilesh yadav ने अपने घोषणा पत्र में JPNIC के निर्माण को उपलब्धि बताकर नई बहस को हवा दे दी थी। यूपी की सियासत में एक रवायत लंबे वक्त से चली आ रही थी, वो है पिछली सरकार की योजनाओं और फैसलों को गलत बताने और उन्हें रोकने की। जब akhilesh yadav की सरकार बनी तो मायावती के बनाए निर्माणों पर सवाल उठाए गए। वही योगी सरकार में भी हुआ। अखिलेश के बनाए हुए इस स्ट्रक्चर पर भी सवाल उठे और जांच बैठाई गई। बीजेपी नेताओं ने आरोप लगाए कि एलडीए के अफसरों ने प्रोजेक्ट के नाम पर विदेश के दौरे के खूब मजे उठाए। सेंटर में लगने वाले एसी को देखने के लिए तमाम अधिकारी चीन गए थे। उस वक्त अधिकारियों ने कहा था कि एसी की कंपनी इसका पूरा खर्च उठा रही है, लेकिन बाद में यात्रा का पूरा खर्चा विभाग से लेने के लिए इसका बिल लगा दिया गया। आरोप लगे कि प्रोजेक्ट का बजट 865 करोड़ रुपए का था, लेकिन बाद में ये लगातार बढ़ता गया और जब काम बंद हुआ तब तक इसका बजट 800 करोड़ रुपए हो चुका था, यानी इसमें इतने पैसे खर्च हो चुके थे। और उस समय तब भी प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए 130 करोड़ रुपए और चाहिए थे। योगी सरकार ने प्रोजेक्ट में घोटाले के आरोप लगाते हुए काम रोक दिया और जांच के आदेश दिए। तीन सदस्यीय टीम ने मामले की जांच की। जांच के मुताबिक बिजली के कामों में 19 प्रतिशत का अंतर मिला। इसमें बताया गया कि बिजली से जुड़ी चीज़ों पर 218 करोड़ रुपए के काम हुए। इसमें से करीब 9 करोड़ रुपए के काम के लिए कमेटी से परमिशन नहीं ली गई। इस जांच के आदेश के बाद यानी साल 2017 से लेकर 2024 तक सेंटर का काम ठप पड़ा रहा। नतीजा ये रहा कि अब सेंटर की हालत खंडहर जैसी हो गई है, मशीनों में जंग लगी है, जगह-जगह पेड़ों के जंगल बने हुए हैं। इन्हीं सब चीज़ों का हवाला देते हुए एलडीए ने जेपी सेंटर की एंट्री पर नो एंट्री का नोटिस चस्पा कर दिया है। उसमें बताया है कि बिल्डिंग निर्माणाधीन है और इसमें जीव जंतु हो सकते हैं। 11 अक्टूबर को जेपी नारायण की पुण्यतिथि पर akhilesh yadav को वहां जाकर माल्यार्पण करना था, लेकिन उससे एक दिन पहले यानी 10 अक्टूबर की रात एंट्री गेट पर ऊंचे ऊंचे टिन शेड लगा दिए गए, जिससे कोई अंदर ना जा पाए। ये टिन शेड देखकर akhilesh yadav भड़क गए।
ये टीन शेड लगा करके सरकार आखिरकार क्या छिपाना चाहती है? कहीं ऐसा तो नहीं कि बेचने की तैयारी हो, किसी को देना चाहते हो। काम को रोकना, काम को बिगाड़ना और फिर काम का बर्बाद कर देना और फिर ये लिख देना पेंटर बेचारा बैठा हुआ है, उसे केवल पैसा दिया होगा इस बात का लिखने के लिए कि निर्माणाधीन है। ये निर्माणाधीन नहीं है, ये बेचने की तैयारी है, इसको बेचा जाएगा। और मैं समझता हूं अगर सरकार नहीं चला पा रही है तो बेच दे तो अच्छा है, कम से कम ये चलने लगेगा। और टीन शेड लगा करके कोई रोक नहीं सकता विचारधारा को, कोई रोक नहीं सकता विचारधारा को।
Akhilesh को JPNIC जाने से रोकने के लिए फिलहाल उनके घर के बाहर फोर्स तैनात है, बैरिकेडिंग लगी हुई है। तमाम समाजवादी कार्यकर्ता Akhilesh के घर के बाहर मौजूद हैं। साल 2023 में भी Akhilesh को सेंटर के अंदर से जाने से रोकने के लिए फोर्स लगाई गई थी। 11 अक्टूबर की सुबह से अलर्ट था वहां पर। एलडीए को Akhilesh ने माल्यार्पण की परमिशन भी नहीं दी थी। Akhilesh वहां पहुंचे तो करीब 8 फीट ऊंची टिन की दीवार खड़ी थी, लेकिन akhilesh yadav तब गेट फांद कर JPNIC के अंदर घुस गए और Jai Prakash Narayan की प्रतिमा पर माला चढ़ाई। इसके बाद वो गेट कूद कर ही बाहर आए थे। उस समय Akhilesh के गेट फांदते हुए की तस्वीर की काफ़ी चर्चा हुई थी और इन्हीं बातों के बीच एक बार फिर यूपी की राजनीति में जेपी का नाम चर्चा में है। इस पूरे मुद्दे पर आपकी जो भी राय है आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आपके लिए तमाम जानकारी लेकर आए थे हमारी साथी रक्षा। मेरा नाम विकास वर्मा है। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।